मैं आज सरद पवार को पुछने आया हूँ पवार साब दस साल तक आप महराश में आपकी सरकार थी केंद्र में भी आपकी सरकार थी दस साल तक आपने महराश को क्या दिया जराहिसाब लेकर आईए दस साल में क्या दिया जूठे वादों के लावे आपने कुछ नहीं दिया पवार साब अगर हिसाब पे भरोसा नहीं है तो पूने का कोई चोरहा नत्यताई कर दो हमारा मूली महोल हिसाब लेकर खड़ा हो जाएगा पाई-पाई का हिसाब देवेंद्र फड़नवीज ने माजी लाड़की बहन करकर हर बहन को पंद्रा सो रूपया हर महिने भेजने की शुरुवाद अब पवार साब कहते हैं इसमें नया क्या है मैं भी मानता हूँ इसमें नया क्या है तो आपने क्यों नहीं किया भला बताईए भाजपा का हर प्रत्यासी हमसे बढ़कर हम परिश्रम करेंगे भाईो बैनो ये चुनाव जो है ये चुनाव का परिणाम उनकी भ्रांतियों का जबाब एक बार महराश्ट चरियाना और जारकंडम जीत लेते ये राहूल गांदी का हंकार चूर चूर हो जाएगा पूरे देश में जोन बढ़ने की जिम्मेदारी मेरे महराश्ट भाजपा के कारेकरताओं में आप मुझे बताओ भाई पूरे देश को फिर से एक बार 14 से ज़्यादा जोस में लाना है या नहीं लाना है जोड से बोलो लाना है नहीं लाना है इसका एक मात्र रास्ता है इतियास में अब तक का सबसे बड़ा विज़ाए महराष्ट में पूरे देश के कारेकरताओं को जोस दिलाने का काम करेगा इसकी जिम्मेदारी भाईयो बेनो आपकी भाईयो बेनो यह जो बात करते हैं महराष्ट के विकास की जवाब लेते हैं मैं आज सरद पवार को पूछने आया हूँ पवार साब दस साल तक आप महराष्ट में आपकी सरकार थी केंद्र में भी आपकी सरकार थी दस साल तक आपने महराष्ट को क्या दिया जरा हिसाब लेकर आईए दस साल में क्या दिया जूठे वादों के लावे आपने कुछ नहीं दिया भाईयो और बेनो यूपिये के दस साल में महराष्ट को केंद्र से एक लाग 91,000 करोड मिला था सिर्फ एक लाग क्यानवे हजार कितना मिला था जरा जोर से बोलो तो और जोर से बोलो गर-गर जाकर बताना है कितना मिला था एक मिनिट कितना मिला था फिर से बोलो नरेंद्र मोधी जी ने दस साल में 14 से 24 में दस लाख पांच अज़ार करोड रूपया महाराश्ट को दिने। और पवार साहब, अगर हिसाब पे भरोसा नहीं है, तो पूने का कोई चोरहा नत्यताई कर दो, हमारा मूली महोल हिसाब लेकर खड़ा हो जाएगा, पाई-पाई का हिसाब। मैं आज भाईो बेनो, दस लाख करोड का हिसाब लेकर आया हूँ, दस लाख करोड का, ना उन्हेंने मुंबई के लिए किया, खुदनासिक के लिए किया, ना पुना के लिए किया, ना नागपूर के लिए किया, चारो सहरो का विकास, अगर किसी ने किया तो नरेंद्र मोदी सरकार ने किये हमने रोड़ वेस के लिए 75,000 करोड दिया रेलवे के लिए 210,000 करोड दिया ये रेलवे मंत्री यहां बेटे जोड से ताली बजाओ जरा जोड से ताली बजाओ और एक लाग करोड का मुंबई अम्दवाद बुलेट्रेंड मैंने दस लाग करोड में नहीं गिना है और चार हजार करोड एरपोर्ट के विकास के लिए दिया छे लेन का अटल बियारी बाजपई सेवारी नहा सेवा अटल सेटु का उद्गाटन हुआ 11,000 करोड का पालखी मार्क बना रेलवे के अठावन सो किलोमीटर के 34 नए प्रोजेक्ट आए 561 करोड से महराष्ट में नो एरपोर्टों का रिनोवेशन हुआ मच्यपालन के लिए सिर्फ मच्यपालन के लिए 26 करोड रुपया और 1,80,000 मच्यपालन के लिए बड़े-बड़े मत्स केंद्र बनाने का काम नरेंद्र मोदी सरकानी और पवार साब आप कहते हों कि आपने विकास किया ये महराष्ट के सहकारी साकर कारखाने महराष्ट के किसाने का समरूधी का राजमार गया दस साल तक पवार साब आप कुरुशी मंत्री सहकारीता मंत्री थे दस साल तक 10,000 करोड का इंकम टेक्स का प्रस्थना आप सल नहीं कर पाये थे मैं सहकारीता मंत्री गया मोदी जी के पास फाइल लेकर गया देड़ मिनीट में 10,000 करोड का साकर कारखाना होगा काम देड़ साल में किया महराज सरकार ने भी नया बजेट पारित किया मोदी जी ने नारी सक्ती वंदन अधिनियम से बहनों को विधान सबा और लोक सबा में 33 प्रतिसत आरक्षन दिया और देवेंद्र फड़न विज ने माजी लाड़की बहन करकर हर बहन को 1500 रूपया हर महिने भेजने की सुरुवाद अब पवार साब कहते हैं इसमें नया क्या है मैं भी मानता हूँ इसमें नया क्या है तो आपने क्यों नहीं किया भला बताईए आपने करना चाहिए था ना अब चिंता मत करो पवार साब महराज की जनता आपको करने का मौका भी नहीं देने वाली है फिर से भारतिय जनता पार्टी की सरकारानी औरे खटा-खट खटा-खट याद आता है ना आता है या नहीं आता है मैं आज राहुल बाबा को कहने आया हूँ देश की जनता ने तो खटा-खट, खटा-खट, फटा-फट, फटा-फट पर बरोसा नहीं किया मगर आपके पास राज्य सरकारे है करनाटक में है हिमाचल में है तेलंगाना में है तीन तो बची ही है तो वहाँ खटा-खट भेद दीजे ना पैसा भई भेदना चाहिए और नहीं भेदना चाहिए मैं तो तेलंगाना करनाटक और हिमाचल की बेहनों को कहना चाहता हूँ एक खटा-खट का दिमांड खडा करिए अरे छोड़िये राहुल बाबा आपकी सरकारों को आ एजंडा देख लिजे तेलंगाना और करनाटक में और हिमाचल में वन्थड एजंडा भी आप पूरा नहीं कर पाए और मोधी सरकार ने 14 के एजंडे में से एक भी बात बाकी नहीं है और 19 के एजंडे में सिर्फ 3 प्रतिसत बात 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 प्रतिसत बात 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 बात